तो हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त Aarush तिवारी और आज हम पढ़ने वाले हैं आपको पॉलिटिकल साइंस का जो है चैप्टर वन जो है Indian the Indian constitution and इसका पार्ट वन मैंने अपलोड कर दिया है गाइस, आप देख सकते हो। और इसका पार्ट टू ये जो है हम यहाँ से पढ़ने वाले हैं द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की फीचर्स। ओके गाइस, तो यहाँ से हम शुरू करते हैं गाइस। <clears throat> हम लोग यहाँ तक पढ़ चुके हैं गाइस कॉन्स्टिट्यूशन ये ऊपर तक, यहाँ से हम पढ़ेंगे। कह रहा है कि by the beginning of the twenty century the Indian national movement had been active in the struggle for independence from British rule for several decades. कह रहा है कि जो ट्वेंटी सेंचुरी का जो बिगनिंग था, बिगनिंग ईयर था, वहीं से जो है इंडियन जो इंडियन जो है नेशनल मूवमेंट की शुरुआत होने लग गई थी और वहाँ जो है स्ट्रगल होना शुरू हो गया था फॉर इंडिपेंडेंस अपने आज़ादी के लिए। और वो एक दिन से नहीं शुरू हो गई गाइस, ये सेवरल मतलब डिकेड से धीरे धीरे ग्रेजुअली चेंज होता होता गया होता गया और सेवरल डिकेड्स जो है ये लग गया नेशनल मूवमेंट को एक अपना स्थान लेने में गाइस। अच्छा ठीक है, आगे चलते हैं guys. During the freedom struggle, जब हम लड़ाई लड़ रहे थे आज़ादी की, the nationalist had adopt, uh, devoted a great deal of time to imagining and planning what a free India would be like. कैसा होना चाहिए। जब हम आज़ादी की लड़ाई रहे थे लड़ रहे थे तो नेशनलिस्ट ने कुछ टाइम देकर एक प्लानिंग करा और एक डील करा कि आखिर कैसा होना चाहिए हमारा इंडिया जो है इंडिपेंडेंस के बाद कैसा होगा। इस चीज़ के लिए उन्होंने जो है काफ़ी प्लानिंग करी थी। अब देखिए, under the British they had been forced to obey rules that they had very little role in making. अब देखिए, ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जो है हमारे पूरे नेशनलिस्ट को जो है उन ब्रिटिशों के रूल को ओबे करना पड़ता था, हमें उनके रूल्स को जो है गाइस मानना पड़ता था, उसका आज्ञा पालन करना पड़ता था गाइस। तो अब देखिए यहाँ पे कह रहा है the long experience of authoritarian rule under the colonial state convinced Indians that free India should be a democracy in which everyone should be treated equally and be allowed to participate in government. अब देखिए, जब हम लोगों ने, चूंकि हम लोगों ने अनइक्वालिटी क्या होती है इस चीज़ को काफ़ी अच्छे से जाना था हमारे नेशनलिस्टों ने आ, अपने जो है कॉलोनियल, जो जब क्लोन हम थे, हम कॉलोनियल थे ब्रिटिशर्स के, तो हमने काफ़ी मतलब असमानताएं देखी थी, जिसकी वजह से हमने जो है डिसाइड किया कि हम लोग एक ऐसा भारत देश बनाएंगे जिसमें डेमोक्रेसी होगी और उस डेमोक्रेसी में सभी व्यक्तियों को अलाउंस होगी कि वो पार्टिसिपेट कर सके गवर्नमेंट के अंदर। ठीक है गाइज, यही चीज़ बोल रहा है गाइज। तो यहाँ पे बोल रहा है कि एक्सपीरियंस जो है वो समझा गया कि आखिर इक्वालिटी क्या होती है गाइज। सो यहाँ पे एक बोल रहा है कि अथॉरिटेरियन रूल, यहाँ पे गाइज अथॉरिटेरियन का रूल का अर्थ होता है क्रूरवादी नियम। क्रूरवादी नियम जो है हमें ये बता गया था कि भाई अनइक्वालिटी के क्या-क्या कंसिक्वेंस हो सकते हैं, क्या-क्या परिणाम और नतीजा हो सकता है गाइज। इसीलिए हमने जो है एक नया, अ, जो है अच्छा सा एक कॉन्स्टिट्यूशन लिया, बनाया। करीबन तीन हंड्रेड लोग जो है, तीन, थ्री हंड्रेड लोग जो है लगे थे हमारे असेंबली में, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने में, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में असेंबली में। What remained to be done then was to work out the ways in which a democratic government would be set up in India. क्या बचा हुआ था गाइस, क्या बचा हुआ था? What remained to be done, क्या होने को बचा था? तो गाइस हमारे, हमारे गवर्नमेंट को डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने में, सेट होने में ये चीज़ बची हुई थी कि हमारे इंडिया को है जो है एक गवर्नमेंट चाहिए जो कि डेमोक्रेटिक हो, ये बचा हुआ था गाइस। यहाँ कहते हैं विच, विच यहाँ कह रहा है गाइस कि this was done not only, not only one person. देखिए ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना ये एक व्यक्ति ने नहीं लिख दिया। माना कि हम, अ, काफ़ी एक डायरेक्ट भूमिका जानते हैं, काफ़ी अहम भूमिका इंपॉर्टेंट जो है हम समझते हैं भीमराव अंबेडकर को, लेकिन ये जो है कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों ने इसमें अपना योगदान दिया है गाइस। करीबन 300 peoples who became members of the constituency assembly in 1946 and who met periodically for the next 3 years to write Indian constitution. ठीक है गाइस, इंडियाज कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए गाइस यहाँ पे 300 लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में और 1946 में वो लोग, अब मान के चलिए उन लोगों ने पार्टिसिपेट किया तो रोज़ नहीं करते थे गाइस, एक पीरियड करते थे, पीरियड रखते थे, जैसे साल में 3 महीना 4 महीना या फिर जब भी है जितना मतलब हो सके उतना बैठा जाए और अपने डिस्कशन होगी और क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूशन में हमें शामिल करना चाहिए, ये है जो है, अ, यही डिसाइडमेंट हुई थी गाइस। यहाँ पे देखिए these members of the constitution assembly had a huge task before them. उनके सामने जो है एक बहुत बड़ा टास्क था गाइस, क्योंकि अब ऐ-, जैसा कि अब हम सभी जानते हैं कि भाई कितने हम लोग अलग हैं, ड-, बहुत, बहुत डाइवर्सिटी से बिलोंग करते हैं गाइस। हमारा जो है प्लेटू एवरीथिंग जो है सभी एरियाज में डाइवर्सिटी कूट कूट के भरा हुआ है guys. So we must have to cover all those diversities who, who scattered in our India, because, uh, जो है हम लोगों को बिना, uh, जो हम अगर विदाउट डाइवर्सिटी को इस, अ, पूरा हम समाहित किए, सम्मिलित कम, अ, क-, कंप्राइज किए अगर हम चलते तो गाइज हो सकता है कि विभिन्न समुदायों के बीच जो है, अ, एक टकराव की स्थिति पैदा हो जाए। सो इसीलिए यहाँ पे बोल रहा है the country was made up of several different communities who spoke different languages, belonged to different religion and had distinct culture. देखिए गाइज यहाँ पे कह रहा है कि हमारा जो कंट्री था वो काफ़ी डिफरेंट कम्युनिटीज से बना हुआ था और बहुत अलग-अलग तरह के, जैसे आज भी हम जानते हैं हमारे देश में 22 या 23 ऐसी भाषाएँ हैं जो मुख्य तौर पर बोली जाती है गाइस। और बहुत मतलब डिफरेंट रिलीजन, चार प्रकार के मतलब चारों ही रिलीजन पाए जाते हैं अपने देश में। चूँकि हमारा देश जो है सेकुलरिज्म को जो है स्थापित करता है, तो इसीलिए। और हमारा जो कल्चर है वो भी अलग-अलग है गाइस, डिस्टिंक्ट है यार। तो बहुत दिक्कत हुआ, ये सभी को ध्यान में रख के हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनना था, तो काफ़ी दिक्कत हुआ। Also when the constitution was began written, जब वो शुरू हुआ, लिखना शुरू हुआ अपना constitution, India was going through considerable turmoil. अब देखिए इंडिया जो है काफ़ी सारा जो है संघर्षों के साथ जो है चल रहा था। The partition of the country, the part partition of the country into India and Pakistan was imminent. देखिए जो पार्टीशन था, जो अलगाव था इंडिया और पाकिस्तान का, वो घटित होने वाला था। इमिनेंट मीन्स होता है घटित होने वाला guys. Some of the princely states remained undecided what about their future. अब देखिए कुछ ऐसे uh, शाही स्टेट्स थे, जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, गुजरात का एक जो प्रांत है वो हो गया, ये लोग डिसाइड ही नहीं कर पा रहे थे कि हमें किस में जाना चाहिए अपने फ्यूचर के बारे में गाइस। तो ये भी काफ़ी दिक्कत हुआ। And the socio economic condition of the vast mass of people appear dismal. अब देखिए गाइस, और जो सोशो एक, एक सोशो जो क्या लिखा है गाइस, ये सोशो इकोनॉमिक कंडीशन था जो कि मतलब वास्ट जो है वास्ट पीपुल्स में पूरा अपीयर्ड हो गया था सोशो इकोनॉमिक कंडीशन, वो निराशाजनक था गाइस, डिसमाल था। डिसमाल मीन्स होता है यार निराशाजनक। Okay, all of these issue played on the mind of the members of constitution assembly. और ये सभी बातें जो है ना गाइस, ये चले ही जा रही थी, चले ही जा रही थी वो उनके दिमाग में, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो भी मेंबर्स थे उनके दिमाग में। They rose to the occasion and gave this country a visionary document that reflects a respect for maintaining diversity while preserving national unity. देखिए वो लोग के दिमाग में ये सब चीज़ें चल रही थी और वो एक ऐसी चीज़ें को मतलब ऐसे कंस्टिट्यूशन को उदय देना चाहते थे, ऐसा उदय करना चाहते थे जो एक विजनरी डॉक्यूमेंट, जो एक दृश्यात्मक डॉक्यूमेंट दिखे और जिसके मतलब प्रति एक रिस्पेक्ट हो सभी डाइवर्सिटी वाले पीपुल्स के मन में, और साथ ही हमें उसी कॉन्स्टिट्यूशन के साथ अपने नेशनल यूनिटी को भी प्रिजर्व करना था, संरक्षित करना था guys. Okay, the fine document document also reflects their concern for eradicating poverty through socio economic reform as well as emphasizing the crucial role the people can play in choosing the representative. देखिए गाइस, यहाँ पे कह रहा है जो हमारा डॉक्यूमेंट तैयार हुआ, ड्राफ्ट तैयार हुआ, उसमें भी काफ़ी सारे चिंताएँ दिखी, क्योंकि हमारा जो पॉवर्टी है, गरीबी जो थी बहुत ज़्यादा जनसंख्या में थी, उसे हम लोग को गरीबी को भी हटाना था और यही आपको क्या कहते हैं नेताओं को भी चूजिंग करनी थी पीपल के द्वारा। तो ये सभी कैसे होंगी, इन सभी की विधि व्यवस्था कैसे हो, इसको लिखने में काफ़ी सारा दिमाग लगा गाइज, और काफ़ी फर्दर सोच के हमारे जो वो जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर्स थे उन्होंने लिखा। काफ़ी ज़्यादा हम, हमें प्रेस्टिजियस लगता है कि हमारा संविधान हमें एक कंपराइज स्थिति में लाके खड़ा किया है गाइज। तो हमें आदर करनी चाहिए। We must have to respect our constitution because it it comprise all those diversity and it preserves our unity, our national unity even guys. This is the most important you know process of our constitution guys. Listed below are the key features of the Indian Constitution. While reading these, keep in mind the above mentioned concerns of diversity. देखिए ये जो नीचे दिया गया है ये की फीचर्स हैं इंडिया के संविधान के की फीचर्स हैं गाइज जो कि मेंशन है, लेकिन इनको पढ़ने के समय आपको ये कंसर्न्स ऑफ डाइवर्सिटी, देखिए डाइवर्सिटी का जो चिंतात्मक विषय है उसको भी आपको ध्यान में रखना है। यूनिटी, सोशो इकोनॉमिक रिफॉर्म, ये सभी यूनिटी, रिप्रेजेंटेशन, ये सभी को आपको दिमाग में रखना है क्योंकि ये सभी उस समय एक चिंताएँ थी। फिर भी हमारे अ, महान अ, जो असेंबली के मेंबर्स थे उन्होंने अच्छी एक ए, करी, एक इकोनॉमिक हमें एक अच्छा संविधान दिया गाइस। तो हमें ये भूलना नहीं चाहिए, हमें उनकी आदर करनी चाहिए गाइस। यहाँ कह रहा है try and understand that ways in which they grappling with. देखिए आप समझिए गाइज, वो लोग ग्रैपलिंग में होता है मल्ल युद्ध। वो लोग जो है एक ऐसी युद्ध स्थिति के कगार पे थे जहाँ उनको हर तरह से लड़ाई लड़नी थी और एक संविधान भी तरह तैयार करना था गाइज। यहाँ पे कह रहा है कि ट्राई टू बैलेंस, और उन्हें संतुलित भी करना था दिस कंसर्न्स, इन चिंताओं को with their with their commitment to transforming independent India into a strong democratic. देखिए उनके पास एक चैलेंज भी था, एक बैलेंस भी करना था कि हमें बैल-, एक ट्रांसफॉर्म भी करना था अपने इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक सोसाइटी में। तो कितने सारे मुश्किलों के बाद हमारा जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, अ, जो है बना है। भले ही आज उसकी थोड़ी सी, अ, लीडर्स जो है कर रहे हैं उसका, अ, दुरुपयोग, मिसयूज कर रहे हैं, लेकिन गाइज कहीं ना कहीं अपना संविधान हर चीज़ को जो है समाहित करता है और हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। चलिए गाइज आए फेडरलिज्म। देखिए फेडरलिज्म का अर्थ होता है संघवाद, ठीक है। This refers to the existence of more than one level of government in the country. देखिए यहाँ पे कहता है, ये कह रहा है कि दिस रेफर्स, ये जो है ये वहाँ पे मतलब इस चीज़ को दर्शाता है दैट अगर किसी देश में, अ, दो, एक या दो, एक या दो या तीन लेवल पे गवर्नमेंट है तो उस देश को हम फेडरलिज्म, अ, कह सकते हैं गाइस, क्योंकि उस देश में फेडरलिज्म है। तो यहाँ पे कह रहा है in India we have government at the state level and at the centre. Panchayati Raj is the third tier of government and you have read about there, uh, this in class, uh, sixth. Okay, तो हमारे यहाँ तो दो मुख्य अभी दिख रहे हैं, पंचायती राज को उतनी अभी मिली नहीं है मान्यताएँ गाइज, फिर भी हम जैसा कि अब जानते हैं कि तिहत्तरवां चौहत्तरवां संशोधन जो है हमारा जो है काफ़ी ज़्यादा जो है, अ, पंचायती राज को जो है राइट्स देता है, लेकिन आज भी थोड़ा बहुत अभी ये विकास नहीं हुआ है, हम बस दो ही लेवल को अच्छे से जानते हैं, लेकिन पंचायती राज थर्ड हो चुका है गाइज, बहुत इसकी मान्यताएँ हैं, आप एक बार जरूर पढ़े। तिहत्तरवां संशोधन तो पूरा बदल दिया भाई पंचायती राज को, ठीक है, आप पढ़े तिहत्तरवां संशोधन के बारे में एक बार। We looked at the functioning of the state government in our class seventh book and this year we will read more about the general government. Okay, हम लोग जनरल गवर्नमेंट के बारे में, सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में इस ईयर में इस किताब में पढ़ेंगे। यह कह रहा है the vast number of communities in India means that a system of government needed to be devised that did not involve only person. देखिए कह रहा है कि हमारा जो इंडिया है, इंडिया बहुत ही बड़ा डाइवर्सिटी का जो मामले में बहुत ज़्यादा आगे है, तो एक केवल एक सेंटर पे बैठा हुआ आदमी सभी को यहाँ पे कैच कवर नहीं कर सकता है गाइस। तो कह रहा है instead it was important to have another level of government it in the states so that decision could be made for the particular area. देखिए क्या कह रहा है कि हमें इसी के बजाय हमें एक ऐसी गवर्नमेंट की ज़रूरत है जो कि एक पर्टिकुलर एरिया को एक पर्टिकुलर डिसीजन दे सके गाइस। तो इसके लिए हमें जो है स्टेट की ज़रूरत पड़ी है। इसको केवल हम मुख मुँह से व्याख्या नहीं कर रहे हैं गाइस, ये ओरली नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। While each state in India enjoy autonomy in expressing power on certain issue. देखिए एटॉमी एटोनमी का अर्थ होता है स्वतंत्रता, वाइल जबकि ईच स्टेट के पास अपनी स्वतंत्रता है और वो अपने पावर का एक्सरसाइज कर सकता है और सर्टेन इशू पे, जैसे राज्य है वो कुछ स्तरों पे अपने पावर का उसमें बिना किसी दखल अंदाजी के, बिना बिना किसी इंटरफेरेंस के, सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरफेरेंस के वो अपना पावर जो है यूज कर सकता है किसी सर्टेन इशू पे। जैसे राज्य के मामलाओं में वो अपना पूरा अधिकार दे सकता है गाइस, अपना जमा सकता है। The constitution contains list that detail the issue that each tier of government can make law on. Okay, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है एक और चीज़ देता है कि हमारा जो देश में जो जितने भी राज्य हैं गाइज वो अपने अपने ओन लॉ बना सकते हैं। इन एडिशन संबंध में the constitution also specifies where each <coughs> tier of government can get the money from for the work that it does. देखिए कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन ये भी बताता है, स्पेसिफाइज करता है कि हर एक राज्य को मनी की जो ज़रूरत है वो वो गेट कर सकता है गवर्नमेंट से। ईच गवर्नमेंट जो है वो मनी ले सकता है फ्रॉम वर्क, ये कामों के लिए, ठीक है guys. Under federalism the states are not merely agent of the federal government. देखिए संघवाद के अंदर जो है मेयरली का अर्थ होता है केवल एक एजेंट नहीं है गाइस फेडरल गवर्नमेंट का, but draw their authority from the constitution as well. देखिए उनकी जो अथॉरिटी है, उनकी मान्यताएं हैं, उनका जो संस्थान है वो वो कॉन्स्टिट्यूशन में भी व्याख्यित है गाइज, वो बस एजेंट नहीं है, बस मेयरली एजेंट नहीं है guys. All person in India are governed by laws and policies made by each of these levels of government. देखिए सारे इंडिया के सभी पीपल जो है वो हमारे रूल और रेगुलेशन के हिसाब से जो है पॉलिसीज के हिसाब से जो है गवर्न किए जाते हैं। और ये केवल सेंटर ही ग-, नहीं बनाती है, और ये जो है ईच स्टेट ईच टायर जो है गवर्नमेंट का ईच टायर जो है अपना गवर्नमेंट का, अ, अ, योगदान देता है ये बनाने में, लॉ बनाने में गाइस। अभी पंचायती राज को उतना नहीं मिला है, लेकिन हाँ ये सेंटर और स्टेट तो पूरा अच्छा से देता है गाइस, अपना योगदान देता है, तभी जाके कोई नियम और कानून पास होता है गाइस। कुछ ऐसे विशेष अधिकार है जिसमें केवल सेंटर ही आता है, उसमें स्टेट की कोई जरूरत नहीं है। The different tiers of government that you just read about the consist of representative who are elected by the people. Your class 7th book a began with the story of Kanta who was standing in line to vote during an election. The यहाँ पे कह रहा है the, uh, Constitution of India guarantees universal adult suffrage for all citizens. देखिए यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज होता क्या है, ये खास तौर पर जो है आपको ये क्या कहते हैं, अ, एक वोट देने का अधिकार जो है एक ऐसा न्यूनतम आयु सीमा है जिसमें सभी लोग एक समान से देखे जाते हैं। जैसे कि 18 वर्ष के एज के ऊपर के या 18 वर्ष के जो लोग हैं वो सभी समान द-, मतलब तर-, तरीके से ट्रीट होंगे जब वो वोटिंग लाइन में खड़े होंगे। तो सफरेज इसी के लिए बनाया गया है guys. When they were making the constitution, जब वो लोग, अ, कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, the members of the constitution assembly felt that the freedom struggle had prepared the mass of universal adult suffrage and that and that this would help encourage a dome-, uh, क्या करें democratic mindset and break the clutches of traditional caste, class and gender hierarchy. देखिए वो लोग जब कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे उनके दिमाग में एक और चीज़ घूम रही थी कि हमें किसी भी तरह थे, अ, किसी भी तरह से जो, अ, डेमोक्रेटिक माइंडसेट है उसको बनाना है और जो ट्रेडिशनल कास्ट सिस्टम है, जो परंपरागत कास्ट सिस्टम है उसको ब्रेक करना है और जो पदानुक्रम है, जेंडर पदानुक्रम है उसको, हायरार्की का अर्थ होता है पदानुक्रम गाइस, तो इसको हमें खत्म करना है। देखिए ये ट्रेडिशनल का अर्थ होता है परंपरागत। यहाँ पे क्या है, Uh, this means that the people of India have a direct role in electing the, this their representative. Also, even also every citizen of the country, irrespective of his or her social background. देखिए कोई निरपेक्ष है ये, देखिए कोई भी जो है चीज़ जो है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी बैकग्राउंड से आते हैं लेकिन आप, आपके साथ एक ही समान ट्रीट किया जाएगा क्योंकि हमारा संविधान जो है इक्वली चीज़ें देती है हमें। तो कह रहा है कि also every citizen of the country irrespective, निरपेक्ष है गाइज, ऑफ हिज और हर, uh, सोशल बैकग्राउंड, ठीक है, can also conte-, uh, contest in election. देखिए इलेक्शन में भाग ले सकते हैं। This representative are accountable to the people. देखिए यही रिप्रेजेंटेटिव अकाउंटेबल होते हैं पीपुल के। You will read more about why representation is crucial to democratic functioning. देखिए, अ, आखिर रिप्रेजेंटेशन जो है इतना निर्णायक क्यों होता है एक डेमोक्रेटिक फंक्शन में, तो ये हम बाद में पढ़ेंगे, ये चीज बता रहे हैं। सेपरेशन ऑफ पावर्स, देखिए गाइस यहाँ पे कह रहे हैं separation of powers, according to the constitution there are three organs of government. देखिए थ्री ऑर्गन्स है, पीला कलर से है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री ऑर्गन्स है guys, there are the legislature, the executive and the judiciary. Three legislatures हैं, the legislature refers to our elected representative. देखिए लेजिस्लेचर में वही होते हैं जो हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। The executive is a smaller group of people who are responsible for implementing laws and running the government. देखिए जो एग्जीक्यूटिव होते हैं जैसे आईपीएस ऑफिसर, डीएम, बीडीओ, ये सब ही हो गए, तो ये ऐसे विशेष प्रकार के जो है कुछ पीपल के ग्रुप होते हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि कोई व्यक्ति कोई कानून को जो लेजिस्लेचर द्वारा पास किया गया है वो ला रहा है अमल में, इम्प्लीमेंट में ला रहा है, अमल में ला रहा है या नहीं। इम्प्लीमेंट का अर्थ होता है अमल में लाना और अच्छे से गवर्नमेंट जो है रन हो रही है नहीं। अच्छा, यहाँ पे क्या है, the judiciary of which we will read read more in unit three of this book refers to the system of courts in the in this country. Okay, ये कोर्ट को जुडिशरी जैसा कि हम जानते हैं कोर्ट को रेफर करता है। In order to prevent the misuse of power by any one branch government, the constitution says that each of these organs should exercise different powers. देखिए सभी को जो है अलग-अलग पावर्स दी गई हैं, तो ऐसा है कि सभी को जो है ये देखना होता है, सभी को एक दूसरे पे नज़र रखनी होती है कि कोई ए, पावर का जो मिसयूज तो नहीं कर रहा है। Throughout this each organ act as a check on the other organ of government and this ensures that balance of power between all three. देखिए आश्वस्त किया जाता है तीनों के द्वारा, एक दूसरे को चेक करते रहते हैं और आश्वस्त किया जाता है कि क्या ये गलत कर रहे हैं या फिर एक बैलेंस बना है कि नहीं, या फिर ये मिसयूज तो नहीं कर रहे हैं। तो ये तीनों ही एक दूसरे पे काफ़ी डिपेंड है गाइज। आप जैसे आप आगे पढ़ेंगे काफ़ी डिपेंडेंट है यार ये गाइज, दो तीनों हैं। अच्छा आगे देखिए, fundamental rights, the section on fundamental rights has often been referred to as conscience, conscience, यहाँ पे conscience of the Indian constitution. देखिए कंसेंस का अर्थ होता है जमीर, जमीर द फंडामेंटल राइट जो है ऑफन रेफर टू द जमीर, जमीर होता है, कंसेंस का जमीर होता है ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए फंडामेंटल राइट जो है ना जमीर है, एक हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जमीर है। Colonial rule had created a creation suspicion, suspicion of the state in, in the minds of the nationalists that and they wanted to ensure that a set of written rights would guard against the misuse of the state power independent India. देखिए कह रहा है कि कॉलोनियल स्टेट में जो है कुछ भी नहीं था गाइस, इक्वली, इक्वालिटी का तो नाम ही निशान नहीं था, फंडामेंटल नाम की चीज़ तो है नहीं, थी ही नहीं वहाँ पे। तो हमारा जो, हमारे जो नेशनलिस्ट थे उन्होंने सोचा कि हमें आश्वस्त होना चाहिए, हमें एक रिटर्न पेज चाहिए जो कि फंडामेंटल राइट्स की व्याख्या करता हो और उसका कोई मतलब कोई भी नेता इसका मिसयूज ना करेगा। इसकी ये आधार बना दिया गया, एक संविधान का जमीर है, इसको आधार बना दिया गया और इसे बोला गया कि इसे कोई नहीं चेंज कर सकता है। हाँ, समय के अनुसार भले ही चेंज हुए हो संशोधनों के हिसाब से, लेकिन इसको बदलने का नहीं है हक यार, कोई नहीं है। देखिए यहाँ पे fundamental rights therefore protect citizen against the arbitrary. देखिए आर्बिट्री का अर्थ होता है स-, स-, मनमाना। देखिए फंडामेंटल राइट्स इसीलिए कहते हैं गाइस, फंडामेंटल राइट्स जो है प्रोटेक्ट करता है सिटीजन्स को, अ, नेताओं को, जो नेताएँ जो, अ, मनमाना करते हैं उनसे। इसीलिए फंडामेंटल राइट्स हमें दी गई हैं कि नेताएँ मनमानी न कर सके गाइस। यहाँ पे the constitution thus guarantees the right of individuals against the state as well as against the individual. देखिए इसीलिए इक्वालिटी यानी कि फंडामेंटल राइट्स हमें ये भी चीज़ देता है कि कोई व्यक्तिगत व्यक्ति किसी व्यक्तिगत व्यक्ति से डिस्क्रिमिनेटेड ना हो जाए, इसीलिए फंडामेंटल राइट्स दिया गया है गाइस। यहाँ पे हाँ, अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ दी गई है, यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं इसे। Moreover, the various minority communities also expressed the need of the constitution to include, uh, rights that would protect their group. देखिए बहुत सारे माइनॉरिटी कम्युनिटीज को ऐसा भी लगा कि उन्हें भी कुछ ऐसे राइट्स दिए जाने चाहिए जिससे वो खुद को प्रोटेक्ट कर सके। The constitution therefore also guarantees the right of minority against the majority. इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक और गारंटी देता है, माइनॉरिटी को गारंटी देता है कि उन पर कोई भी जो है टायरनी नहीं होगी मेजोरिटी के जो है खिलाफ, मेजोरिटी के द्वारा। As Doctor Ambedkar said about this fundamental right, their object twofold. The first object is that every citizen must be in the position of claim those rights. देखिए फर्स्ट, आ, एक फंडामेंटल राइट का फर्स्ट अधिकार तो ये है, फर्स्ट पोजीशन ये है कि कोई भी व्यक्ति हो, वो चाहे बेगर हो या फिर कोई किंग हो, वो कोई भी हो, आ, हर व्यक्ति जो है उन राइट को क्लेम कर सकता है guys. Okay, and secondly this rights must be binding upon every authority that has got the power to make laws. देखिए गाइस यहाँ पे कह रहा है कि एवरीबॉडी जो है, एवरी मतलब जो है राइट्स जो है अथॉरिटी तो जो पावर को बनाते हैं, जो, जो भी, जो भी अथॉरिटी पावर में है जो बनाते हैं लॉ को, वो सब जो है वो सारे अथॉरिटी हमारे फंडामेंटल राइट से नीचे हैं गाइज। वो सभी फंडामेंटल राइट्स के द्वारा जो डिफीट हो जाएँगे गाइज। ठीक है, आप बस अपना फंडामेंटल राइट्स को अच्छे से सुनिए, अच्छे से समझिए। In addition to fundamental right to the the constitution also has a section called directive principle of state. देखिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट क्या होता है अगर कोई पूछे तो बोलना, in addition to fundamental right the constitution also has a section. देखिए फंडामेंटल राइट्स को सेक्शन में बांट दिया गया गाइस, और इसी को डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट कहा जाता है। Policy the section was designed by the members of the assembly to ensure greater social and economic reform as and to serve as a guide to the independent India state to institute law and policies that help reduce the poverty of the masses. देखिए गरीबी को हटाने के लिए सेक्शन में बांटा गया है। सेकुलरिज्म को पढ़ लेते हैं guys. A secular state is one in which the state does not officially promote any one religion as the state religion. देखिए, देखिए सेकुलरिज्म वो होता है कि अगर कोई स्टेट, अगर कोई स्टेट अपने किसी भी मतलब स्टेट का यहाँ पे कंट्री ले सकते हैं गाइस, अगर कोई कंट्री अपने जो रिलीजन को कोई राष्ट्र रिलीजन नहीं बताती है तो वो देश सेकुलरिज्म धर्मनिरपेक्षवाद कहलाता है, सेकुलरिज्म का वो कहलाएगा। अगर कोई स्टेट अगर, अ, मतलब अप्रत्यक्ष तरीके से तो होता ही है, अगर कोई देश प्रत्यक्ष रूप से बोले कि नहीं मैं हिंदू राष्ट्रवादी हूँ, मैं हिंदू को अपने राष्ट्र, अ, धर्म के रूप में मानूँगा, तो सेकुलरिज्म नहीं हो सकता। You now understand the ways in which your country history often determine the kind of constitution that a country adopt for itself. ये कुछ नहीं गाइस, ये कुछ नहीं है, बस ये कुछ नहीं है। You now आप समझ चुके हैं the ways in which a country history often determine, निर्धारित करता है the kind of constitution a country adopt for itself. देखिए अब आप हिस्ट्री के हिसाब से मतलब एक आप ऑफर मैंने प्राय समझ सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है दैट अ कंट्री अडॉप्ट, जो कंट्री लेता है वही निर्धारित करता है गाइस कि कैसे रूल रेगुलेशन होंगे और क्या होगा उस कंट्री में, कैसे क्या चलेगा। The constitution plays a crucial role in laying out the ideals that we would like, uh, all citizen, uh, of the country to, uh, adhere to, including the representative that we elect to the rule us. ठीक है गाइस, यहाँ पे कह रहा है कि द कॉन्स्टिट्यूशन प्लेज, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन जो है निर्णायक रोल निभाता है और वो, वो निर्णायक रोल कैसे निभाता है अपने आइडियल्स के जरिए कि सिटीजन्स जो हैं इन सभी इवन सिटीजन्स क्या रिप्रेजेंटेटिवों को भी इस रूलों को मानना होता है guys. Just like in the game of football, a change of constitutive rule or will affect the game. Indian Constitution has been amended. देखिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है अमेंडेड, अमेंडेड किया, संशोधित किया गया है ओवर द ईयर्स, कई सालों से संशोधित किया, आ, किया जाता आ रहा है। कहीं कोई टाइम के हिसाब से, बदलाव के हिसाब से जो है संशोधन काफ़ी जरूरी होता है, जिसे हम नकार नहीं सकते गाइज। तो इसे गलत भी नहीं मान सकते, लेकिन संशोधन कई अर्थों में एक जो है एक रॉन्ग वे में भी चला जाता है, अपने मिसयूज के लिए भी कुछ संशोधन हो जाते हैं, लेकिन फिर भी often a major change in the constitution means a change in the fundamental nature of the country. देखिए कह रहा है कि यूजुअली जब ऑफन प्राय जब मेजर चेंज होता है, जब कॉन्स्टिट्यूशन में एक कोई मेजर चेंज होता है तो वो आप यूँ समझिए कि वो कंट्री के मूल नेचर में, मूल प्रकृति में चेंज हुआ है। We saw this is the case of Nepal, हमने देखा केस ऑफ नेपाल कैसा था। चलिए गाइज हमारा ये चैप्टर ये कुछ नहीं है गाइज, ये बस कुछ नहीं है, हमारा चैप्टर खत्म होता है गाइज। प्लीज़ अगर मेहनत की कद्र हो गाइज और मेहनत को समझते हैं आप, मेहनत, मेहनत क्या होती है ये चीज़ अगर, अगर आपने किसी ने किसी न किसी अगर कामों में करी है मेहनत, तो प्लीज़ गाइज एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ये हमें इंस्पायर करती है to make more videos. And please I want your support, and without support we I can not anything do anything. ये बस शुरुआत है guys, I will do later. बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें अभी देनी है गाइज, मैं बहुत कुछ चीज़ें जो है देने वाला हूँ। Please support me guys, love you. We will see again with the chapter 1 history 8th class. Okay guys, let's go.